शतीज गड़ आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ अन्शिका पाथल नमस्कार आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती शुरुआत करेंगे सुक्मा से मिल रही बड़ी खबर के साथ पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठ भेड़ में तीन जवान शहीद हो गए हैं 14 जवान घायल हुए हैं जिन्ने एरलिफ्ट किया रहा है घायल जवानों का एरलिफ्ट किया जा रहा है तेकल गुडा में ये मुटभेड हुई थी और इस बीच बेहादी दुखत खबर तीन जवान शहीद हो गए हैं हलाकि बाकी की जवान घायल हुए हैं उनका एरलिफ किया जा रहा है लगातार जवानों और नकसलियों की मुटभेड की खबरें सुक्मा से आती हैं लेकिन इस बीच नकसलियों ने हमला करने की कोशिश की जवानों पर और 14 जवान यहाँ पर घायल हो गए हैं नकसलिय नहीं चाहते थे कि वो वहाँ पर कैम्प लगाए जिसके विरोधमनों ने फाइरिंग शुरू की चौदा जवान इस बीच घायल हुए है और तीन जवान शहीद हो गए हैं तो बड़ी खबर आपको बता दें सुक्मा से पुलिस नकसलियों के बीच मुटभेड तकरीबन 4 बजे तक मुटभेड चलने की खबर है तीन जवान इसमें शहीद हो गए है चौदा जवान गायल है गायल जवान एयर लिफ्ट कर लिएगा है टेकल गुड़ा में ये मुटभेड हुई सहोगी सत्यनारायन इस वत हमारे साथ जुड़े हुए है सीधा उनके पास लिए चलेंगे सत्यनारायन दुखत खबर तीन जवानों की शहदत क्या अधिकारी इस बात की गैरेंटी दे रहे हैं कि बाकी जवान सुरक्षित है वो उस इलाके से बाहर आ चुके है सत्यनारायन जी आपको बता दूँ कि जवान जो है अभी फिलाल घायल जवान है वो सुरक्षित हैं क्योंकि वहाँ पर कैंप जो है स्टेबिस करने का काम किया जा रहा थो एक आएक सुद्ध दो पर बारा बजे नक्सली वा धमकिया और नक्सलियों की बटालिन है वो चोत्रस्वा हम्रा कर दिया और जवान संबल पाते तक जो है कुछ जवान घायल हो चुके थे घायलों को बचाने का प्रयास किया गया एयर लिप किया गया लेकिन इस बीच जो ख़वर आई कि तीम जवान की साहदत हो गी है बाकि 14 जवान प्रात्मी इलाद चल रहा है क्योंकि बताया जा रहा है कि अधिकारी जो खुद मौके पर मौके पर ठीके सतिन अरायना परे रही है हमारे साथ अभिशेख शिकल जुड़ गए है नियूज एडिटर अभिशेख जी ये कहा गया था बीजेपी की तरफ से सरकार बनते ही कि नकसलवात कुछ जड़ से खप्म करना है जिसके बाद लगतार आपरेशन्स चलाया जा रहा था इस बी जबाद लेशी तरूब से तुखध है ये खबर जबाद केंप साफित करने के वे थे देखे सरकार की सुरक्षा बलू की ये फिलाल स्टेजी रही है कि कैप पिचिए जहां पर भी नकसल मुमेंट जादा होता है जहां पर भी नकसली जादा समुस्तर पैदा करते हैं जबा हमला किया है जिसमें तीन जबान शहीद हो गया है और 14 जायल है जिनको ये लिदिक याज रहा है सरकार की बात है, सर ग्री मंतरी ने इस बात को कहा भी है कि बातीच के भी रास्ते खुले हैं और अगर बातीच के जरी बात नहीं बनेगा तो सुरक्षा बन एक्ड्रेसिव रणिटी अपनाएंगे। करवी बात को करना नहीं बनेगे। बहुत शुकरी पाइशाती निने सक्लाइब निए बढसर से चुन्ध आई यार्ट सार्यक्तर जुड़ने के लिए, इस हमें प्रमध कौन Divendale यी संगी पर्नक्ष यह नहीं है ज़ूआब गाये और जब जवान 55-ैशन6 लगा ना स्थ रूकिया तो फाइरिंग शुरू कर दी गई रूकिया तो वह बटालीन नमबर एक हिर्मा लिट कर रहा है वह इस लाके में काम करती है और बटालीन से ही आज बटवेड उनीओ करीब चार गिंटे तक फाइए बारा वाजिन से लिए तक चार गुजे तक जो सोर्च बता रहे हैं कि अच्का दूरीक हत्यारों सिंदेश थ यही दरसल जो आपको आपकी आखरी जानकारी है यही सबसे बड़ी चिंता है सत्य नारायन के जवान अभी उस इलाके में हैं अगर बारह से चार बजे तक लगातार फाइरिंग हो रही है यह समझा जा सकता है कि नकसली किस तयारी से है अधिकारी को साफ जवाब दे पा ह है अधिकारी भी वह मोझूद है वहाँ पर हलांकी उन से तंपर्ण packet नही पा रहा है कि उस इलाख抱क नहीं और अपना जो आकरमक हमला किया है लेकिन जवान पीछे नहीं आटे हैं हमाँ कैम खोल कर ही चैनल लिया हो यही आज भी हुआ है कि वहां को नक्सित पहुंचे है क्योंकि उनकर गढ़ जवान जा रहे हैं उनके पोल रिलाके में ज़ानों की दस्तक हो रही है अगर कैम खुले का तो इस जवाब धी कारवे किया और इसमे नुक्षान जो है नक्षिलों को वहा है। कि इतने लुक्षान हुआ है लेकि नस्यों की तदाद भी काफी तियों लुक्षान भी उनको काफी जाद हुआ है तो बरहाल जवान वहाँ पर मौजूद है अभी जो सोर्सेज बता रहे कि खत्री की कोई बात नहीं है पूरे मोर्चे जवान संबाले हुए है मौके पर स्याद प्रेप के आदिकारी मौजूद है उस केम्प कोलने की लगाता सुक्मा में बैठके हुई है स्याद प्रेप के डीजी और बड़े अधिकारी यहां पर राया है क्या मौके से कोई भी चीज मिली है जिस तरीके से नकसली कोशिश करते हैं आईईडी लगानी की तो इस तरह की चीजें भी जवानों को पहले मिल चुकी है तो ऐसी कोई चीज कोई हतियार दरसल उस लाके में जब भी जवान जाते हैं या केम खोलना या सर्चिंग करने तो जुरान को आईडी तो बरामद होता ही है लेकिन अभी मौके पर क्या बरामद हुआ है अभी तो इस्तेती सपष्ट नहीं हो पाई है क्योंकि जो जिला मुक्यले में पुलीस अधिकारी है उनका संप्रग नहीं हो पा रहा है पुरी स्तेती सपष्ट बार नहीं आ रही है जैसी मुडवेड बंध हो जाएगी और देर रात तक पुरी चीजे बार नेकल कर गाई है जब अधिकारियों से बातचीत होगा तब पुरी चीजी समझ में है क्योंकि पुलीस परसासन्त प कोई गैरेंटी की लगातार मदद वहाँ पर पहुंचाई जा सक रही है सत्यना राइंग वहाँ पर पर केम आलेडी मुझूद है जो घाल जवाने उनको वहाँ सिलगेर लाया गया है वहाँ पर उनकाफिय उच्टार वक्टर गया तो अभी फिलाल पर प्रैत पात्र में बन मोझूद सब्सक्राइब नजल बनाए रखेगा सतिन नराएन आगे भी आपस जानकारी रहेंगे बहुत शुक्री आफिलाल जानकारी साजहर करने